आज हम पढ़ेंगे ascending order के बारे में। ascending order का मतलब है छोटे से बड़े नंबर की तरफ जाना या नीचे से ऊपर जाना, इसको कहते हैं ascending order. इसको समझने के लिए हम एक स्टेयर केस की एग्जाम्पल लेते हैं। स्टेयर केस सीढ़ी को कहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके हर स्टेप के ऊपर एक नंबर लिखा हुआ है। इन नंबर्स को देख के बताएं कि इनमें से सबसे छोटा नंबर कौन सा है? ज़ीरो सबसे छोटा नंबर है। और इन नंबर्स में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है? फाइव। ये सबसे बड़ा नंबर है। तो ज़ीरो सबसे छोटे स्टेप के ऊपर लिखा हुआ है, सबसे नीचे लिखा हुआ है। उसके बाद उससे अगला नंबर लिखा हुआ है वन, और फिर उससे अगला नंबर है टू, और फिर टू से बड़ा नंबर है थ्री, थ्री से बड़ा नंबर फोर है और फोर से बड़ा नंबर है फाइव। तो छोटे नंबर से बड़े नंबर की तरफ तरतीब से जाने को कहते हैं ascending order. अब अगर हम यहाँ पे ज़ीरो के बाद सेकंड स्टेप पे टू लिखते और यहाँ पे वन लिखते तो फिर ये तरतीब में नहीं होता, क्योंकि फिर ज़ीरो से बड़ा नंबर टू है जबकि टू से छोटा नंबर वन है। जबकि तरतीब में लिखने के लिए हर अगला नंबर पिछले नंबर से बड़ा होना चाहिए। अब हम ascending order से रिलेटेड एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं। यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए हुए हैं जो कि तरतीब में नहीं हैं। सेवन, ज़ीरो, फाइव, थ्री और इलेवन। अब इन नंबर्स को हमने ascending order में लिखना है इस स्टेयर केस के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे कि सबसे छोटा नंबर कौन सा है इनमें से। ज़ीरो सबसे छोटा नंबर है, तो ज़ीरो को हम लेंगे और इसको यहाँ पे सबसे नीचे वाले स्टेप पे रखेंगे क्योंकि ज़ीरो सबसे छोटा नंबर है। उसके बाद सेवन, फाइव, थ्री और इलेवन में से सबसे छोटा नंबर कौन सा है? इनमें से थ्री सबसे छोटा नंबर है, तो हम थ्री को यहाँ से उठाएंगे और ज़ीरो के बाद वाले स्टेप पे रखेंगे। उसके बाद अगला नंबर कौन सा है?
अगला छोटा नंबर है फाइव, तो यहाँ से फाइव को उठाएं और इसको थ्री के बाद वाले स्टेप पे रखें। थ्री के बाद इसलिए रखा है क्योंकि फाइव थ्री से बड़ा नंबर है। अब सेवन और इलेवन में से कौन सा नंबर बड़ा है? इलेवन बड़ा है और सेवन छोटा नंबर है, तो हम सेवन को लेंगे और इसको यहाँ पे फाइव के बाद इस स्टेप पे रख देंगे। और आखिर में नंबर इलेवन बचा जो कि सबसे बड़ा नंबर है, तो इसको हम सबसे ऊपर वाले स्टेप पे रख देंगे। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे नंबर्स तरतीब से लिखे गए हैं और छोटे से बड़े नंबर की तरफ लिखे गए हैं। जैसे कि ज़ीरो थ्री से छोटा नंबर है, उसके बाद थ्री फाइव से छोटा है और फाइव सेवन से छोटा है और सेवन इलेवन से। इस तरह से इलेवन सबसे बड़ा नंबर है और ज़ीरो सबसे छोटा नंबर है। तो हमने इन नंबर्स को ascending order में लिख लिया।